भटको मत। एक था किसान। वो अपने कुत्ते को लेकर एक दिन अपने खेत में गया था। उसी समय उसके घर पर उसका एक परिचित उसे मिलने के लिए आता है। उस किसान की बीवी ने उस परिचित से कहा कि वह घर पर नहीं है, वह तो खेत में गए हैं। पत्नी ने उन्हें कहा, आप अंदर आकर बैठ जाइए, तब तक मैं अपने बच्चे को उन्हें बुलाने के लिए भेजती हूँ। वो परिचित अंदर आकर घर में बैठ जाते हैं और किसान का इंतजार करने लगते हैं। किसान की पत्नी अपने लड़के को खेत में बुलाने के लिए भेजती है। कुछ ही देर में तो किसान खेत में से अपने घर पर आ पहुँचते हैं और उनके साथ उनका पालतू कुत्ता भी होता है। किसान का पालतू कुत्ता बड़ी तेजी से हौंफ रहा था। कुत्ते को ऐसे हौंफते देख घर पर आए हुए व्यक्ति ने किसान से पूछा कि क्या आपका खेत घर से बहुत दूर है? किसान ने उन्हें जवाब दिया, नहीं, खेत तो पास में ही है। क्यों, क्या हुआ? आप ऐसा क्यों पूछ रहे हो? तब उस व्यक्ति ने किसान से कहा कि मुझे ये देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि तुम और तुम्हारा कुत्ता दोनों साथ में ही गए थे और साथ में ही आए, फिर भी तुम्हारे चेहरे पर थकान नहीं लग रही, जबकि तुम्हारे कुत्ते की हालत तो देखो, वो तो पूरी तरह से थक गया है। किसान ने उस व्यक्ति से कहा कि मैं और मेरा ये कुत्ता एक ही रास्ते से घर वापस आए हैं और हमारा खेत भी पास में ही है। मैं बिल्कुल भी नहीं थका हूँ, लेकिन मेरा ये कुत्ता थक गया क्योंकि मैं सीधे रास्ते से घर चलते हुए आया हूँ, जबकि मेरा पालतू कुत्ता अपनी आदत से मजबूर है। ये कुत्ता अपने आसपास अन्य कुत्तों को देखकर उनको भगाने के लिए उनके पीछे दौड़ता था और भौंकता हुआ वापस मेरे पास आ जाता था। फिर से जैसे ही इसे दूसरा कोई कुत्ता नजर आता वह उसके पीछे दौड़ने लग जाता था और इसलिए वो अपनी इस आदत की वजह से थक गया है। अगर हम अपने वास्तविक जीवन की बात करें तो आज के इंसान की भी इस कुत्ते जैसी ही स्थिति है। वो अपने जीवन के लक्ष्य तक पहुँचना तो चाहता है, मगर उसे अपनी राह में मिलने वाले कुत्ते उसकी सीधी और सरल राह में भटका रहे हैं। इंसान अपनी राह में भटक रहा है और ये भटकाव ही उसे थका रहा है।
ये लक्ष्य तक पहुँचने के लिए सबसे बड़ी बाधा है। आपकी ऊर्जा को रास्ते में मिलने वाले कुत्ते बर्बाद करते हैं। इन कुत्तों को भौंकने दो और अपनी राह में सीधे आगे बढ़ते रहो। आपको ऐसा करने से एक न एक दिन जरूर सफलता मिलेगी।